Hello, welcome to Edubin. हमारे स्कूल के करिकुलम में बहुत सारे सब्जेक्ट होते हैं, तो बच्चे बहुत सारे सब्जेक्ट पढ़ते हैं, लेकिन एक सब्जेक्ट जो है मिस रहता है हमेशा, वो होता है फाइनेंस का। तो फाइनेंस से मेरा रिलेटेड है कि बच्चों को पता होना चाहिए कि पैसा कैसे काम करता है, पैसा जो कितना इंपॉर्टेंट है। तो अगर मैं Stock Market की बात कहूँ तो Stock Market की नॉलेज भी बच्चों को होनी चाहिए कि कैसे Stock Market काम करता है, Stock Market क्या है, उसमें हम कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं ना। तो एक नॉलेज वाली चीज़ है, इंटरेस्टिंग वाली चीज़ है। अगर आप इंटरेस्ट लेंगे तो ज्ञान का अथाह सागर है इसमें। इस वीडियो में हम जानेंगे कि Share Market क्या है, कैसे काम करता है और कब स्टार्ट हुआ। देखिए, Share Market एक्चुअली क्या होता है, एक कंपनी होती है तो उसमें से हम कुछ उसके कुछ शेयर लेते हैं। तो इसका मतलब ये होता है कि उस कंपनी के उतने परसेंट के हम हकदार बन गए, यानी उसके उतने परसेंट में जितने प्रॉफिट होगा उस प्रॉफिट के हम हकदार हैं। अगर लॉस होता है तो उतने परसेंट लॉस के हम हकदार हैं। सिंपली Stock Market ऐसा होता है ना। अब इसकी शुरुआत कब हुई? एक्चुअली इसकी शुरुआत मानी जाती है कि 400 साल पहले, यानी 1600 ईस्वी के आसपास डच ईस्ट इंडिया कंपनी थी, जो अब नीदरलैंड के नाम से जो है देश हो गया है, वो कंपनी से शुरुआत मानी जाती है। तो वो क्या करती थी, वो अपने शिप भेजती थी अलग अलग देशों में, या अलग अलग देशों की या अलग अलग कंट्री में सर्च करने के लिए, अपना बिजनेस करने के लिए अलग अलग शिप भेजती थी। तो शिप भेजती थी तो बहुत सालों में या बहुत टाइम में वो शिप वापस आते थे, बिजनेस करके आते थे। तो इसके लिए उसके पास कैपिटल यानी पैसे की कमी हो जाती थी। तो फिर क्या करते थे, वो अपने आसपास के लोगों को कहते थे इसमें इन्वेस्ट करो, यानी इसमें पैसा लगाओ। तो लोग उसमें पैसा लगाते थे। तो जब वो बिजनेस करके आता था तो जो उन्होंने पैसा लगाया है उसका कुछ, उसके हिसाब से कुछ परसेंट का उनको प्रॉफिट मिल जाता था। तो इससे क्या था, दोनों की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती थी। कंपनी को पैसा मिल जा रहा था बिजनेस के लिए और जो लोग थे आसपास के उनको प्रॉफिट मिल जा रहा था। लेकिन ये बहुत रिस्की हो रहा था। रिस्की कैसे था? रिस्की ऐसे था कि मान लो जहाज़ गए तो कितने बार होते थे कि जहाज़ वापस नहीं आते थे, क्योंकि या तो समुद्र में तूफान आया उसमें चले गए, या लुटेरों ने लूट लिया, या और भी कोई और कारण हो सकते थे कि जहाज़ वापस नहीं आते। तो ये समझिए कि पैसा डूब गया। तो फिर लोगों ने क्या किया, एक में नहीं तीन चार जहाज़ों में पैसा लगा देते। तो इससे क्या हुआ, हमारा पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाई हो गया ना। तो ये मान लीजिए, तो वहाँ से ही Stock Market की शुरुआत मानी जाती है। ठीक है, तो शिप जहाँ पे जहाँ पे शिप सारे इकट्ठे होते थे उसको डॉक्स कहते थे। तो वहाँ डॉक पे बोलियाँ लगती थी ना, तो लोग बोलियाँ लगाते थे, तो उस हिसाब से उनको हिसाब से उनको वहाँ के शेयर मिल जाते थे। शेयर मतलब कि परसेंटेज मिल जाता प्रॉफिट का। धीरे धीरे ये वाला प्लान सक्सेस होने लगा और Stock Market में कन्वर्ट हो गया। तो आज के तारीख में Stock Market हर कंट्री के अपने स्टॉक एक्सचेंजेस हैं, ठीक है, और उससे हर कंट्री अपना जो है मुनाफा कमाती है, यानी बिजनेस करती है। ऐसे ही Stock Exchange होते हैं जहां शेयर बेचे और खरीदे जाते हैं। अब मान लीजिए आपको किसी कंपनी को लिस्टेड करना है, यानी आप उसी में Trading या Investing कर सकते हैं जो Stock Market में, Stock Exchange में लिस्टेड हो। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, सेबी में रजिस्टर्ड अपना फाइल देनी होती है, वहाँ से परमिशन आती है। तो जब परमिशन आती है तो आपका आईपीओ आता है, कंपनी का आईपीओ आता है, यानी इनिशियल प्राइस, यानी उसकी प्राइस सेट होता है। तो कंपनी की अपनी वैल्यू के हिसाब से तो उसका प्राइस हम रखते हैं, जैसे उसका प्राइस रेगुलेटरी रखती है। तो मान लीजिए कि उसका प्राइस 10 और 12 रुपये के बीच में है और जिस दिन लिस्टेड होती है कंपनी उसका लिस्टिंग प्राइस 12 होता है, तो उसका प्राइस जो है Trading करेगा 12 में। तो उसके बाद वो ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, वो ओपन मार्केट में आता है, यानी पहले आईपीओ आता है, दैट इज़ प्राइमरी मार्केट। फिर जब जैसे ही लिस्टेड हो गया वो अपना ट्रेड करने लग जाता है, वो आता है सेकेंडरी मार्केट। अब ये कैसे होता है, मान लीजिए कि एक, एक कोई बंदा है, उसने कोई कंपनी खोलनी है, तो मान लीजिए उसको एक पेन की कंपनी खोलनी है, तो उसके लिए उसको 1 लाख कैपिटल की रिक्वायरमेंट है। उसके पास सिर्फ 50,000 रुपीज़ है ना, तो 50,000 रुपीज़ है तो उसको 50,000 की रिक्वायरमेंट है। तो मान लीजिए उसने एक फ्रेंड से कहा कि मुझे 50% दे दो, मैं अपना बिजनेस स्टार्टअप कर रहा हूँ, तो उसने 50% उसको दे दिया। तो अब जो दोस्त था उसका, उस कंपनी में 50% का प्रॉफिट का हकदार हो गया। तो ऐसे ही हमारा Stock Market काम करता है। तो जैसे ही अगर हम लिस्टेड करते हैं अपनी कंपनी को तो हमें वहाँ से पैसा मिलता है, तो उस पैसे से हम अपना बिजनेस रन करते हैं। और Stock Market में हर कंपनी के शेयर का प्राइस सेम होता है। मान लीजिए कि आपकी कंपनी के एक शेयर का प्राइस 1 रुपया है और 1 रुपये के हिसाब से आपकी 1 लाख Share Market में है, तो आपकी मर्जी, आप 1 रुपये का 1 लाख शेयर कर लीजिए या उसको स्प्लिट करके 50 पैसे के 2 लाख कर लीजिए, प्राइस सेम रहेगा ना। तो इसको ऐसे भी हम देख सकते। अब आते हैं हम इंडिया Stock Exchange में, तो उसमें हमारा एक बीएसई है, बॉम्बे Stock Exchange, और एक है एनएसई। बीएसई में हमारे 5400 के आसपास कंपनियां रजिस्टर्ड हैं और हमारे एनएसई में 1700 के आसपास कंपनियां लिस्टेड हैं। उसके बाद आता है हमारा सेंसेक्स और निफ्टी। तो सेंसेक्स में क्या होता है, सेंसेक्स में हमारी जो बीएसई की टॉप 30 कंपनीज है वो लिस्टेड होती हैं, यानी जितनी भी हमारी 5400 कंपनियां हैं उनमें से टॉप 30 कंपनियां लिस्टेड होती हैं। बीएसई में जो 30 टॉप कंपनियां हैं उसका अगर हम एवरेज ट्रेंड निकालें तो वो सेंसेक्स होता है। तो सेंसेक्स में टॉप बीएसई की 30 कंपनियां होती हैं। सेम ऐसे ही हमारा निफ्टी होता है, यानी निफ्टी 50 कहते हैं, यानी टॉप एनएसई की 50 कंपनियां होती हैं। तो जो टॉप 50 कंपनियां होंगी हमारी इंडिया की, जो हमारे इंडिया के Stock Market को रिफ्लेक्ट करेंगी, उसके जो एवरेज ट्रेंड होता है उसको मिला के हम मान लेते हैं कि वो निफ्टी 50 है। तो बाहर की कोई भी एफ आई एस यानी जो फॉरेन इन्वेस्टर हैं वो देखते हैं तो वो निफ्टी देखते हैं, तो निफ्टी कैसा काम कर रहा है। तो निफ्टी का को ट्रेंड को देख के वो इंडिया में इन्वेस्ट करते हैं। तो इसलिए हमारे जो रेगुलेटरी हैं वो निफ्टी में टॉप की कंपनियां रखते हैं, जिसका परफॉर्मेंस डाउन होता है उसको हटा देते हैं। उसके बाद इन सबको कंट्रोल करने के लिए एक रेगुलेटरी बनाई जाती है, क्योंकि अगर आप रेगुलेटरी नहीं होगी तो फिर धांधली होगी, कुछ कंपनियां फ्रॉड करेगी, उल्टा पुल्टा चलेगा, स्कैम होगा और लोगों का पैसा डूब जाएगा। तो उसके लिए एक रेगुलेटरी बनी हुई है, सेबी कहते हैं, security and exchange board of India. तो ये पूरी को रेगुलेट करती है कि कहीं कुछ फ्रॉड तो नहीं हो रहा है, जो आईपीओ के लिए कंडीशन है वो फॉलो की गई है नहीं गई है। तो आईपीओ के बाद कहते हैं कि 75% जो है हिस्सा प्रमोटर्स का होना चाहिए, उससे ज़्यादा है तो उसको बेचना पड़ता है तीन साल के अंदर में। तो ये चीज़ें जो है फॉलो हो रही हैं या नहीं हो रही हैं, ये सारा हमारी सेबी देखती है। अब हम जैसे अगर Stock Market में काम करते हैं तो हमको रिटेलर कहा जाता है, और एक होता है ब्रोकर। ब्रोकर क्या करता है, वो बायर और सेलर को मिलाता है। हम अगर Stock Market में काम करते हैं तो हम जैसों को रिटेलर कहा जाता है, और एक होता है ब्रोकर जो बायर और सेलर को मिलाता है ना। तो इसके लिए एक डीमेट अकाउंट खोला जाता है, एक डीमेट अकाउंट खोला जाता है, एक Trading अकाउंट खोला जाता है। तो आजकल बैंक जो है तीन थ्री इन वन अकाउंट का फैसिलिटी भी दे रहे हैं, जिसमें आपका एक तो अकाउंट होगा जिसमें से पैसा आप डीमेट में डालोगे या Trading में डालोगे। तो इन तीनों का लिंक होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर पैसा आप डालोगे नहीं तो Trading कहाँ से करोगे ना। अब Stock Market में भी बहुत सारे सेगमेंट्स आते हैं। एक तो हो गया आपका, जैसे आपने कोई शेयर लिया उसको होल्ड कर दिया तो होल्डिंग वाला आ गया। दूसरा हो गया आपका फ्यूचर, यानी वो भी स्पेकुलेशन पे चलता है। तीसरा है आपका ऑप्शन, यानी ऑप्शन Trading. तो ये तीन चार सेगमेंट्स हैं। तो अगर आप रोज शेयर लेते हो और बेचते हो ना, बार बार लेते हो बार बार बेचते हो, तो उसे कहते हैं Trading. और मान लो आपने कोई शेयर को ले लिया, किसी भी एक कंपनी के शेयर लिए आपने और साल दो साल तीन साल रखे, उसको बोलते हैं लॉन्ग टर्म यानी इन्वेस्टमेंट। तो इन्वेस्टमेंट मतलब कि आप शेयर खरीद बेच नहीं रहे हो, आप उस कंपनी में हिस्सा लगा रहे हो, यानी उस कंपनी में आपने इन्वेस्ट किया है। तो उस कंपनी जो काम करेगी तो ग्रो करेगी, ग्रो करेगी तो प्रॉफिट होगा, उसको प्रॉफिट होगा तो आपको प्रॉफिट होगा। तो इसलिए Stock Market की नॉलेज भी होना बहुत ज़रूरी है। तो आज की वीडियो में हमने Stock Market कैसे काम करता है, Stock Market की शुरुआत कब से हुई, तो Stock Market पूरा है क्या, इसके बारे में हमने जाना। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye, have a nice day.